हेलो दोस्तों, नमस्कार। educationgarh चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज है 8 जनवरी 2021 और 8 जनवरी 2021 से chhattisgarh daily current affairs संबंधित जितने भी महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं सारे क्वेश्चन के बारे में डिटेल से discuss karenge और हर क्वेश्चन से संबंधित इंपॉर्टेंट फैक्ट मैं आपको बताऊंगा, तो आप इस video को पूरा लास्ट तक देखिए। आज का PDF आप हमारे telegram channel से जुड़ कर download कर सकते हैं। telegram channel का लिंक video के डिस्क्रिप्शन में दे रखा हूं, वहां से आप हमारे telegram channel से जुड़ सकते हैं। तो दोस्तों चलिए करंट अफेयर सेशन की ओर हमारा आज का पहला क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर देखिए हमारा आज का पहला क्वेश्चन है, हाल ही में मुख्यमंत्री श्री भूपेश बघेल ने किसके निधन पर गहरा दुख प्रकट किया है? इसका सही आंसर है ऑप्शन 5, श्रीमती सरला देवी शुक्ल के निधन पर मुख्यमंत्री श्री भूपेश बघेल ने गहरा दुख प्रकट किया है। क्वेश्चन के स्पष्टीकरण देखते हैं। मुख्यमंत्री श्री भूपेश बघेल ने श्रीमती सरला देवी शुक्ल के निधन पर गहरा दुख प्रकट किया है। मुख्यमंत्री श्री भूपेश बघेल ने पूर्व केंद्रीय मंत्री शहीद पंडित श्री विद्याचरण शुक्ल की पत्नी श्रीमती सरला देवी के निधन पर गहरा दुख प्रकट किया है। निधन के दौरान इनका दोस्तों जो निधन हो गया है, श्रीमती सरला देवी नई दिल्ली में इनके इलाज के दौरान निधन हो गया। श्री बघेल ने उसके शोक संतप्त परिजनों के प्रति संवेदना प्रकट करते हुए उनकी आत्मा को शांति के लिए ईश्वर से प्रार्थना की है। अब दोस्तों यह जो क्वेश्चन है यह छत्तीसगढ़ में महत्वपूर्ण व्यक्तियों से संबंधित है। तो जितने भी दोस्तों यहाँ पर महत्वपूर्ण व्यक्तियों का दोस्तों 2020 में निधन हो गया है दोस्तों उनके बारे में यहाँ पर जानते हैं। ऐसे यह दोस्तों महत्वपूर्ण व्यक्ति थे जिनका भी निधन हो गया है। तो यहाँ से देखिए दोस्तों ये जो ऑप्शन है यहाँ से भी इम्पोर्टेंट फैक्ट बनते हैं। जैसे दोस्तों ये जो अजीत जोगी है इनका भी दोस्तों निधन हो गया है। दोस्तों यह छत्तीसगढ़ के प्रथम मुख्यमंत्री थे अजीत जोगी जी, जिनका दोस्तों निधन हो गया है। और दोस्तों इनके द्वारा छत्तीसगढ़ में छत्तीसगढ़ जनता कांग्रेस जे की दोस्तों स्थापना 2016 में किया गया था। और इनसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एक इंपॉर्टेंट आएगा दोस्तों कि अजीत जोगी जी का आत्मकथा का नाम क्या है। तो दोस्तों अजीत जोगी जी का आत्मकथा का नाम है सपनों का सौदागर। दोस्तों आप इसे याद रखिए, सपनों का सौदागर आत्मकथा अजीत जोगी जी का है, जो छत्तीसगढ़ के प्रथम मुख्यमंत्री रहे थे। साथ ही दोस्तों यहाँ पर हमारा अगला फैक्ट है, जैसे यहाँ पर देखिए पुष्पा तिग्गा। दोस्तों जो पुष्पा तिग्गा है इन्हें छत्तीसगढ़ में फ्लोरेंस नाइटिंगेल के नाम से इन्हें जाना जाता है और इनका दोस्तों कुछ समय पहले निधन हो गया है। और यह दोस्तों जो किस जिले के निवासी है, तो दोस्तों जो पुष्पा तिग्गा है यह सुकमा जिले के छिंदगढ़ ब्लॉक के निवासी है। साथ ही दोस्तों यहाँ पर अगला ऑप्शन दिए जैसे भैया लाल हेड़ाऊ। दोस्तों इनका भी निधन कुछ समय पहले हुआ है और भैया लाल हेड़ाऊ को छत्तीसगढ़ के सिनेमा के भीष्म पितामह के नाम से इन्हें जाना जाता है। दोस्तों भैया लाल हेड़ाऊ को छत्तीसगढ़ सिनेमा के भीष्म पितामह के नाम से जाना जाता है। और यह दोस्तों रामचंद्र देशमुख के 1971 में चंदैनी गोंदा और कारी में अभिनेता के रूप में अभिनय किया था। साथ ही दोस्तों यहाँ पर देखिए हमारा अगला ऑप्शन दिया है खुमान शाह।
दोस्तों ये जो खुमान साव है यह संगीत नाटक अकादमी से इन्हें सम्मानित किया गया था और यह संगीतकार है जिसे लोक जगत के पुरोधा के नाम से इन्हें जाना जाता है। खुमान साव को लोक जगत का पुरोधा के नाम से इन्हें जाना जाता है और यह दोस्तों चंदैनी गोंदा के संस्थापक सदस्यों में से एक है। और दोस्तों खुमान साव किस जिले के निवासी है? तो दोस्तों जो खुमान साव है यह राजनांदगांव जिले के निवासी है। साथ ही दोस्तों यहाँ पर देखिए अनूप चंद कोठारी। दोस्तों जो अनूप चंद कोठारी है यह छत्तीसगढ़ के महत्वपूर्ण सामाजिक कार्यकर्ता है। यह दोस्तों महत्वपूर्ण सामाजिक सरोकार एवं सामाजिक कार्यकर्ता थे जी। और यह दोस्तों कौन से जिले के थे? तो अनूप चंद कोठारी राजनांदगांव राजनांदगांव जिले के निवासी थे, जिनका दोस्तों कुछ समय पहले निधन हो गया है। और दोस्तों यह इतने ज़्यादा समाज के लिए समर्पित था क्योंकि दोस्तों इनका जो पार्थिव शरीर था इन्हें दोस्तों पहले से ही दान कर दिया था मेडिकल कॉलेज। इस क्वेश्चन में सातवां ऑप्शन है मनीष दत्त। दोस्तों जो मनीष दत्त है यह बिलासपुर स्थित काव्य भारती संघ के दोस्तों यह संस्थापक है और इनका कुछ समय पहले निधन हो गया है। साथ ही दोस्तों जो मनीष दत्त है इन्हें देश भर के रंगकर्मी हैं, इनके दादा के नाम से इन्हें जाना जाता है। आप इतने फैक्टर को इस क्वेश्चन से रिलेटेड करके याद रखिए। साथ ही यहाँ पर करेंट अफेयर सेशन का हमारा अगला क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर देखिए हमारा अगला क्वेश्चन है, हाल ही में कहाँ भक्तिन माता जयंती महोत्सव संपन्न हुआ? इसका सही आंसर है ऑप्शन सिक्स, राज्य में भक्तिन माता जयंती महोत्सव संपन्न हुआ। क्वेश्चन का स्पष्टीकरण देखते हैं। मुख्यमंत्री श्री भूपेश बघेल ने राजिम भक्तिन माता जयंती महोत्सव में शामिल हुए। राजिम माता के नाम पर शोध संस्था एवं सेवा कार्य के लिए नया रायपुर में पाँच एकड़ जमीन दी जाएगी। फिंगेश्वर सामुदायिक अस्पताल का नाम राजिम माता के नाम पर करने की घोषणा मुख्यमंत्री श्री भूपेश बघेल द्वारा किया गया। राजिम राज्य की संस्कृति विरासत की पहचान है, मुख्यमंत्री ने ऐसा दोस्तों यहाँ पर वक्तव्य जारी किया। मुख्यमंत्री श्री भूपेश बघेल ने आज राजिम में आयोजित राजिम भक्तिन माता जयंती समारोह में बतौर मुख्य अतिथि शामिल हुए। इस अवसर पर उन्होंने कहा कि राजिम महोत्सव के प्रारंभ से एक नवचेतना का प्रारंभ हुआ। राजिम केवल धार्मिक स्थल ही नहीं बल्कि तीन नदियों उत्तर दक्षिण का संगम है। उन्होंने कहा कि राजिम को केवल एक शहर के रूप में नहीं बल्कि राज्य की संस्कृति विरासत के रूप में देखना चाहिए। यहाँ केवल नदियों का ही नहीं बल्कि विचारधाराओं का यहाँ पर संगम होता है। मुख्यमंत्री श्री भूपेश बघेल ने नया रायपुर में राजिम माता के नाम पर शोध संस्था एवं सेवा कार्य के लिए पाँच एकड़ जमीन देने की घोषणा की है तथा सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र फिंगेश्वर का नाम बदलकर राजिम माता के नाम पर रखने का घोषणा मुख्यमंत्री श्री भूपेश बघेल द्वारा किया गया है।
अब दोस्तों अगर हम इस क्वेश्चन को देखेंगे तो इस क्वेश्चन से भी कई इंपॉर्टेंट फैक्ट बनते हैं, उन्हें भी यहाँ पर देखने का प्रयास करते हैं। जैसे दोस्तों यहाँ पर भिलाई है तो छत्तीसगढ़ में भिलाई को स्टील सिटी ज्ञान की राजधानी कहा जाता है। दोस्तों भिलाई में है मैत्री गार्डन। दोस्तों जो भिलाई में है मैत्री गार्डन, इसे भारत और रूस की मित्रता के प्रतीक के रूप में इन्हें देखा जाता है। और दोस्तों भिलाई में है भिलाई इस्पात संयंत्र। दोस्तों जो भिलाई इस्पात संयंत्र है इसकी स्थापना कब हुआ था? तो दोस्तों 1955 में भिलाई इस्पात संयंत्र की स्थापना हुआ था। और इस समय दोस्तों भारत में कौन से पंचवर्षीय योजना चल रहा? तो भिलाई इस्पात संयंत्र स्थापना के समय भारत में द्वितीय पंचवर्षीय योजना चल रहा था। साथ ही दोस्तों यहाँ पर हमारा दूसरा ऑप्शन दिए है रायपुर। दोस्तों यहाँ से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है कि दोस्तों जो रायपुर है इसको किसने बसाया था? दोस्तों रायपुर शहर को कलचुरी राजवंश के राजा रामचंद्र देव द्वारा 1409 ईस्वी में रायपुर शहर को बसाया था और इसका नामकरण अपने पुत्र ब्रह्मदेव राय के नाम पर इसका नामकरण किया गया था। और दोस्तों रायपुर में है लाभांडी रिसर्च फार्म रायपुर। दोस्तों जो लाभांडी में लाभांडी रिसर्च फार्म रायपुर है यह प्रदेश का प्रथम कृषि अनुसंधान केंद्र है, जिसे बाद में धान अनुसंधान केंद्र का दर्जा दिया गया। और लाभांडी रिसर्च फार्म रायपुर की स्थापना कब हुआ था? तो 1903 को हुआ था। दोस्तों यहाँ पर है जो रायपुर, रायपुर जिले का गठन कब हुआ था? 2 नवंबर अठारह सौ इकसठ को रायपुर जिले का गठन किया गया था। और अठारह सौ पैंसठ में जब छत्तीसगढ़ को संभाग बनाया गया था तब उस मुख्यालय रायपुर को बनाया गया था। रायपुर में कई इंपॉर्टेंट फैक्ट है, उन्हें भी यहाँ पर देखने का प्रयास करते हैं। जैसे दोस्तों यहाँ पर नगर निगम रायपुर। दोस्तों जो नगर निगम रायपुर है यह छत्तीसगढ़ का प्रथम नगर निगम है। और रायपुर नगर निगम का गठन कब हुआ था? तो यह उन्नीस सौ सड़सठ में रायपुर नगर निगम का गठन हुआ था। और इसके दोस्तों वर्तमान में है महापौर कौन है? तो रायपुर नगर निगम के वर्तमान में महापौर है एजाज ढेबर। दोस्तों जो एजाज ढेबर है इन्हें छत्तीसगढ़ महापौर संघ के अध्यक्ष चुना गया है। बिलासपुर से दोस्तों एक और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बनता है कि दोस्तों जो बिलासपुर है यह किस नदी के किनारे बसा है? तो दोस्तों जो बिलासपुर है यह अरपा नदी के किनारे बसा है। और दोस्तों अरपा नदी से भी कई इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है कि दोस्तों जो अरपा नदी है इसका उद्गम कहाँ से हुआ है? तो दोस्तों अरपा नदी का वर्तमान में उद्गम गौरेला पेंड्रा मरवाही जिले के पेंड्रा पठार के खोडरी खोखसरा नामक स्थान से अरपा नदी का उद्गम हुआ है। साथ ही दोस्तों यहाँ पर हमारा अगला ऑप्शन है जैसे मैनपाट। दोस्तों मैनपाट को छत्तीसगढ़ का शिमला कहा जाता है। और दोस्तों मैनपाट में छत्तीसगढ़ का प्रथम बायोडायवर्सिटी पार्क की स्थापना किया गया है। दोस्तों जो ये इस फैक्ट को आप याद रखिए, मैनपाट में छत्तीसगढ़ का पहला जैव विविधता पार्क अर्थात दोस्तों बायोडायवर्सिटी पार्क की स्थापना राज्य सरकार द्वारा किया जा रहा है। और दोस्तों मैनपाट में उन्नीस सौ पैंसठ में उन्नीस सौ पैंसठ में तिब्बत शरणार्थियों को बसाया गया था। यहाँ पर देखिए दोस्तों हमारा अगला ऑप्शन है चैतुरगढ़। दोस्तों जो चैतुरगढ़ है इसे छत्तीसगढ़ का कश्मीर के नाम से जाना जाता है। और दोस्तों चैतुरगढ़ में महिषासुर मर्दनी का निर्माण किसने किया था? दोस्तों चैतुरगढ़ के महिषासुर मर्दनी अर्थात दोस्तों जो महामाया मंदिर है, इनका निर्माण दोस्तों किनके द्वारा कराया गया था? तो दोस्तों चैतुरगढ़ के महामाया मंदिर का निर्माण कलिंग राज द्वारा कराया गया था। दोस्तों इस फैक्ट को आप याद रखिए। दोस्तों रतनपुर के महामाया मंदिर का निर्माण किसने कराया था? तो कलचुरी राजवंश के राजा रत्नदेव प्रथम द्वारा रतनपुर के महामाया मंदिर का निर्माण कराया गया था। लेकिन दोस्तों अगर चैतुरगढ़ के महामाया मंदिर का निर्माण किसके द्वारा कराया गया था? तो दोस्तों कलिंग राज द्वारा कराया गया था। दोस्तों ये जो रा, राजिम है इन्हें छत्तीसगढ़ का प्रयाग कहा जाता है। और यह दोस्तों किस जिले में है? तो दोस्तों यह गरियाबंद जिले में है। दोस्तों रायपुर यहाँ पर देखिए जो राजिम यह गरियाबंद जिले में है, तो आप छत्तीसगढ़ के मैप को देखिए, ये है छत्तीसगढ़ के मैप और छत्तीसगढ़ के मैप में कहाँ पर है गरियाबंद जिला? तो दोस्तों ये है गरियाबंद जिला। गरियाबंद जिले का दोस्तों यहाँ पर पूरा व्यू दिखाया गया है। गरियाबंद जिले से सबसे पहले यही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है कि गरियाबंद जिले का गठन कब हुआ था? तो दोस्तों गरियाबंद जिले का गठन सन 2012 में हुआ था और रायपुर जिले के विभाजन करके गरियाबंद जिले का निर्माण किया गया था। गरियाबंद जिले में निवास करती है कमार जनजाति। दोस्तों यहाँ पर जो कमार जनजाति है यह गरियाबंद जिले में मुख्यतः रूप से निवास करती है और इसे केंद्र सरकार द्वारा विशेष पिछड़ी जनजाति के रूप में इन्हें घोषित किया गया है। और दोस्तों इनसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है कि जो कमार जनजाति विकास अभिकरण का मुख्यालय कहाँ पर है? तो दोस्तों ये जो गरियाबंद है यहाँ पर कमार जनजाति विकास अभिकरण का मुख्यालय है। यहाँ पर और इम्पोर्टेंट जनजाति निवास करती है जैसे कंडरा जनजाति, भुंजिया जनजाति। दोस्तों जो भुंजिया जनजाति है इन्हें राज्य शासन द्वारा, दोस्तों जो भुंजिया जनजाति है इन्हें राज्य शासन द्वारा 2002 में विशेष पिछड़ी जनजाति के रूप में इन्हें घोषित किया गया है। राज्य सरकार द्वारा दोस्तों दो जनजाति जैसे भुंजिया और पांडव जनजाति को 2002 में विशेष पिछड़ी जनजाति घोषित किया गया था, जिसमें भुंजिया जनजाति शामिल है जो गरियाबंद जिले में निवास करती है और एक दोस्तों जो पंडो जनजाति है यह सूरजपुर जिले में निवास करती है। और दोस्तों जो भुजिया जनजाति का विकास अभिकरण का मुख्यालय कहाँ पर बनाया गया था? तो दोस्तों जो गरियाबंद है यहीं पर भुजिया जनजाति विकास अभिकरण का मुख्यालय बनाया गया है। दोस्तों गरियाबंद जिले में है औद्योगिक क्षेत्र बेल टुकरी। दोस्तों जो बेल टुकरी औद्योगिक क्षेत्र कहाँ पर है? तो दोस्तों यह गरियाबंद जिले में है। यहाँ पर अगर आप ध्यान से देखेंगे तो दोस्तों यहाँ पर है राजिम। दोस्तों जो राजिम है इन्हें छत्तीसगढ़ का प्रयाग के नाम से इन्हें जाना जाता है और यहाँ पर महानदी, सोंढूर नदी, पैरी नदी का संगम है राजिम में। दोस्तों राजिम का प्राचीन नाम क्या है? तो दोस्तों राजिम का प्राचीन नाम है पद्मावतीपुरी रा, राजिम का प्राचीन नाम है। और राजिम में एक महत्वपूर्ण मंदिर है जिसका नाम है राजीव लोचन मंदिर। दोस्तों जो राजीव लोचन मंदिर है इसका निर्माण किस वंश द्वारा कराया गया था? दोस्तों राजीव लोचन मंदिर का निर्माण नल वंश द्वारा कराया गया था। और दोस्तों नल वंश के किस शासक द्वारा कराया गया था? तो नल वंश के विलासतुंग शासक द्वारा राजीव लोचन मंदिर का निर्माण कराया गया था। दोस्तों जो राजीव लोचन मंदिर है, इससे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है कि दोस्तों इसका जीर्णोद्धार किसने कराया था। दोस्तों जो राजीव लोचन मंदिर है इसका जीर्णोद्धार कलचुरी राजवंश के राजा पृथ्वीदेव द्वितीय द्वारा राज्य में स्थित राजीव लोचन मंदिर का दोस्तों जो जीर्णोद्धार कराया गया था। दोस्तों इस मंदिर में विष्णु की प्रतिमा है। राजीव लोचन मंदिर में दोस्तों किसकी प्रतिमा है? तो ये विष्णु की प्रतिमा है और यह काले ग्रेनाइट पत्थर से निर्मित हुआ है। इसके संबंध संगम में दोस्तों कुलेश्वर महादेव की मंदिर है। यहाँ से दोस्तों कई इंपॉर्टेंट फैक्टर बनते हैं, उन्हें भी यहाँ पर देखने का प्रयास करते हैं। जैसे यहाँ पर देखिए दोस्तों, यहाँ पर है, ये देखिए दोस्तों जो पैरी नदी है इसका उद्गम कहाँ से हुआ है? तो पैरी नदी का उद्गम भातृगढ़ की पहाड़ी से हुआ है। साथ ही दोस्तों यहाँ पर सोंढूर नदी है, सोंढूर नदी का उद्गम कहाँ से होता है? तो दोस्तों जो नरियर पानी की पहाड़ी है यहाँ से सोंढूर नदी का उद्गम होता है। और दोस्तों यहाँ पर है सिकासार परियोजना। दोस्तों जो सिकासार परियोजना है कहाँ पर है? तो यह गरियाबंद जिले में है। और यहाँ से दोस्तों सात मेगावाट की बिजली उत्पादन का कार्य भी यहाँ से प्रारंभ है। यहाँ से कई इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं, जैसे दोस्तों यहाँ गरियाबंद जिले में महत्वपूर्ण खनिज का भंडारण है, जैसे हीरा। हीरा दोस्तों यहाँ गरियाबंद जिले के मैनपुर, पायलीखन, बहराडीह, कोदोमाली, कुसुमगुंड आदि क्षेत्र से हीरा का उत्खनन किया जाता है। यहाँ पर दोस्तों गार्नेट उत्पादक क्षेत्र जैसे गोहरे कला, गोहेरा पदर आदि से यहाँ से गार्नेट खनिज का प्राप्त किया जाता है। दोस्तों यहाँ से इस वाला आप जो फैक्ट बता रहा हूँ दोस्तों बहुत ज़्यादा आईएमपी है। जैसे दोस्तों यहाँ पर एलेक्जेंड एलेक्जेंड्राइट का दोस्तों भंडारण क्षेत्र है। दोस्तों जो गरियाबंद जिले के देवभोग के अंतर्गत सेंधमुड़ा लाटापारा है दोस्तों, यहाँ पर एलेक्जेंड्राइट का भंडारण क्षेत्र है दोस्तों। और एलेक्जेंड्राइट को शापित रत्न के नाम से इन्हें जाना जाता है। और यह दोस्तों विश्व में सिर्फ दो ही जगह पाया जाता है एलेक्जेंड्राइट। पहला दोस्तों जो रूस के साइबेरिया क्षेत्र है यहाँ पर एलेक्जेंड्राइट पाया जाता है। और गरियाबंद के दोस्तों जो देवभोग के सेंधमुड़ा है यहाँ पर एलेक्जेंड्राइट पाया जाता है। और दोस्तों इन्हें शापित हीरा, गरीबों का हीरा के नाम से भी एलेक्जेंड्राइट को जाना जाता है। यहाँ पर है दोस्तों महत्वपूर्ण, यहाँ पर देखिए अभ्यारण्य। दोस्तों यहाँ पर उदयंती वन्यजीव अभ्यारण्य है। और उदयंती वन्यजीव अभ्यारण्य की स्थापना कब हुआ था दोस्तों? उदयंती वन्यजीव अभ्यारण्य की स्थापना हुआ था उन्नीस सौ तिरासी को उदयंती वन्यजीव अभ्यारण्य की स्थापना हुआ था।
आप इतने फैक्टर को इस क्वेश्चन से रिलेटेड करके याद रखिए। करंट अफेयर सेशन का हमारा अगला क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर देखिए हमारा करंट अफेयर सेशन का हमारा अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस जिले के तालाब में विष्णु मंदिर के पास बनेगा मोर जांजगीर सेल्फी पॉइंट? इसका सही आंसर है ऑप्शन फाइव, जांजगीर चांपा जिले के भीमा तालाब के पास विष्णु मंदिर के पास बनेगा मोर जांजगीर सेल्फी पॉइंट। क्वेश्चन का स्पष्टीकरण देखते हैं। भीमा तालाब में विष्णु मंदिर के पास बनेगा मोर Janjgir selfie point. Collector Shri Yashwant Kumar ने यह ऐसा जानकारी दिया। नगर पालिका अध्यक्ष श्री गढ़ेवाल को एक वर्ष की सफल कार्यकाल पूर्ण होने पर कलेक्टर ने दी शुभकामनाएं। नगर के विकास के संबंध में हुई चर्चा। कलेक्टर श्री यशवंत कुमार ने जांजगीर नैला नगर पालिका परिषद के अध्यक्ष श्री भगवान दास गढ़ेवाल को एक साल के सफल कार्यकाल पर अपनी बधाई और शुभकामनाएं दी। कलेक्टर ने अध्यक्ष के साथ नगर विकास के संबंध में चर्चा किया और दोस्तों कलेक्टर ने युवाओं की रुचि को ध्यान में रखते हुए भीमा तालाब के पास परिसर में विष्णु मंदिर के पास मोर जांजगीर सेल्फी पॉइंट बनाने का बात कहा। कलेक्टर ने नगर विकास एवं विभागीय योजनाओं का क्रियान्वयन के संबंध में चर्चा की तथा अध्यक्ष श्री गढ़ेवाल ने तालाब परिसर में युवा वर्ग की रुचि के अनुरूप मोर जांजगीर सेल्फी पॉइंट बनाने की सहमति जताई। अब दोस्तों इस क्वेश्चन में मोर जांजगीर सेल्फी पॉइंट छत्तीसगढ़ के जांजगीर चांपा जिले में बनाया जा रहा है। तो ये देखिए छत्तीसगढ़ के मैप और छत्तीसगढ़ के मैप में कहाँ पर है जांजगीर चांपा जिला। तो दोस्तों ये है जांजगीर चांपा जिला। जांजगीर चांपा जिला का पूरा व्यू यहाँ पर दिखाया गया है। जांजगीर चांपा जिले से कई इंपॉर्टेंट फैक्ट बनते हैं, उन्हें हम यहाँ पर रिवीजन करने का प्रयास करते हैं। दोस्तों जांजगीर जिले का गठन कब हुआ था? तो दोस्तों जांजगीर चांपा जिले का गठन उन्नीस सौ अंठानवे को बिलासपुर जिले का विभाजन करके जांजगीर चांपा जिले का निर्माण किया गया था। जांजगीर चांपा जिले से कई इंपॉर्टेंट फैक्ट बनते हैं, जैसे जांजगीर। दोस्तों जो जांजगीर है इसका दोस्तों जो प्राचीन नाम क्या है? तो दोस्तों जांजगीर का प्राचीन नाम था जाज्वल्यपुर। और दोस्तों जांजगीर शहर को किसने बसाया था? तो दोस्तों जांजगीर शहर को कलचुरी राजवंश के राजा जाज्वल्य देव प्रथम द्वारा जांजगीर शहर को बसाया गया था। दोस्तों यहाँ पर है चांपा। दोस्तों ये जो चांपा है देखिए यह किस नदी के किनारे बसा है? तो दोस्तों जो चांपा है यह हसदो नदी के किनारे बसा है। और दोस्तों चांपा का प्राचीन नाम क्या है? तो दोस्तों चांपा का प्राचीन नाम है मदनपुर। मदनपुर दोस्तों इसका प्राचीन नाम है। अब दोस्तों जो चांपा है ये हसदेव नदी के किनारे बसा है। तो हसदेव नदी से भी कई इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है कि हसदेव नदी का उद्गम कहाँ से हुआ है। तो दोस्तों हसदेव नदी का उद्गम कोरिया जिले के रामगढ़ कैमूर पहाड़ी से हसदेव नदी का उद्गम हुआ है। और दोस्तों हसदेव नदी पे कोरबा जिले में छत्तीसगढ़ का सबसे ऊंचा बांध का निर्माण हुआ है, जिसका नाम है मिनी माता बांगो बांध। और दोस्तों यह जो मिनी माता हसदेव बांगो बांध है, यह प्रदेश का सबसे ऊंचे बांध है। और दोस्तों इसकी ऊंचाई कितनी है? तो दोस्तों इसकी ऊंचाई सतासी मीटर है। और यहाँ पर बहुउद्देशीय परियोजना का निर्माण कोरबा जिले में किया गया है। दोस्तों कोरबा जिले के जो माचा माचा डाली है, यहाँ पर दोस्तों प्रदेश का प्रथम जल विद्युत परियोजना का शुरुआत हुआ था और यहाँ से 120 मेगावाट की बिजली उत्पादन किया जाता है। दोस्तों अब यह जांजगीर चांपा जिले है, तो दोस्तों जांजगीर चांपा जिले जांजगीर चांपा जिले को सर्वाधिक तहसील वाला जिले के नाम से जाना जाता है और यहाँ पर दोस्तों सर्वाधिक तहसीलों की संख्या है। यहाँ पर दोस्तों जो जांजगीर है यह केवल तहसील है, विकासखंड नहीं है। और दोस्तों यहाँ पर कुछ महत्वपूर्ण पुरातात्विक तथा ऐतिहासिक स्थल के बारे में जानते हैं, जैसे यहाँ पर है कोटमी सोनार। दोस्तों जो कोटमी सोनार है यहाँ पर क्रोकोडाइल पार्क है। दोस्तों छत्तीसगढ़ का प्रथम क्रोकोडाइल पार्क कहाँ पर है? तो यह जांजगीर चांपा जिले में है। और इन्हें दोस्तों छत्तीसगढ़ का घड़ियाल पार्क भी यहाँ पर बनाया गया है। दोस्तों जो मगरमच्छ वाला पार्क है ये कहाँ पर है? तो ये जांजगीर चांपा जिले के कोटमी सोनार में है। यहाँ पर दोस्तों कोटगढ़ की किला है जो छत्तीसगढ़ के छत्तीस किलों में से एक था। और यहाँ पर दोस्तों एक शक्ति नामक स्थान है। दोस्तों ये जो शक्ति है यह छत्तीसगढ़ के चौदह देशी रियासतों में से एक है और यह दोस्तों छत्तीसगढ़ का सबसे छोटा देसी रियासत है। यहाँ पर है दोस्तों खरौद। दोस्तों जांजगीर चांपा जिले में खरौद है, यहाँ पर रामायण कालीन स्थल है। और यहाँ से दोस्तों इस जो जगह है इन्हें खर दूषण की वध की घटना से इन्हें जोड़ा जाता है। और दोस्तों खरौद का प्राचीन नाम है तो खरौद का प्राचीन नाम है इंद्रपुर और खरौद को छत्तीसगढ़ के काशी के नाम से इन्हें जाना जाता है। खरौद में लक्ष्मेश्वर मंदिर भी स्थित है। दोस्तों जांजगीर चांपा जिले के जो शिवरी नारायण है यह भी दोस्तों रामायण कालीन स्थल है। और यह दोस्तों यहाँ पर वट वृक्ष तथा नर नारायण मंदिर कहाँ पर है? तो यह शिवरी नारायण में स्थित है। और यहाँ पर दोस्तों केशव नारायण मंदिर है। और साथ ही यहाँ पर दोस्तों जगन्नाथ का भी मंदिर यहाँ पर है। और यहाँ दोस्तों जगन्नाथ की जो मंदिर है यहाँ पर माघ पूर्णिमा में मेला होता है। दोस्तों ये जो शिवरी नारायण है यहाँ पर भगवान राम ने जब चौदह वर्ष की वनवास के समय दोस्तों जब शिवरी नारायण पहुंचे थे तो यहाँ पर दोस्तों जो सबरी है इनके जूठे पेड़ खाए थे। यहाँ पर है दोस्तों जांजगीर चांपा जिले में किरारी गांव। दोस्तों जो किरारी गांव है यह सातवाहन कालीन काष्ठ स्तंभ है। और यह दोस्तों यहाँ से प्राप्त हुआ है। और दोस्तों यहाँ पर है बालपुर। दोस्तों जो जांजगीर चांपा जिले के बालपुर है, इसे दोस्तों छत्तीसगढ़ का साहित्य का तीर्थ कहा जाता है, क्योंकि यहाँ पर दोस्तों महत्वपूर्ण साहित्यकार ने जन्म लिया था, जैसे लोचन प्रसाद पांडे को छत्तीसगढ़ के प्रथम नाट्यकार कहा जाता है। और लोचन प्रसाद पांडे का प्रथम नाटक क्या है? तो दोस्तों इनका जो नाटक है कलिकाल, यह दोस्तों छत्तीसगढ़ के प्रथम नाट्य है। और दोस्तों यहाँ पर मुकुटधर पांडे का भी जन्म बालपुर में हुआ था। और दोस्तों मुकुटधर पांडे इन्हें छायावादी काव्य धारा के जनक के रूप में इन्हें जाना जाता है। और दोस्तों मुकुटधर पांडे द्वारा छायावादी काव्य से संबंधित रचना थी कुर्री के प्रति। और दोस्तों यहाँ पर बंसीधर पांडे का भी जन्म हुआ था। और दोस्तों प्रथम छत्तीसगढ़ी उपन्यासकार है। बंसीधर को छत्तीसगढ़ के प्रथम उपन्यासकार कहते हैं। और इनका दोस्तों जो प्रथम उपन्यास थे हीरू की कहानी। इन सभी दोस्तों जो साहित्यकार है इनका जन्म स्थल कहाँ पर हुआ था? तो जांजगीर चांपा जिले के बालपुर में हुआ था। और इसीलिए दोस्तों जो बालपुर है इन्हें छत्तीसगढ़ का साहित्य का तीर्थ कहा जाता है। आप इतने फैक्ट को इस क्वेश्चन से रिलेटेड करके याद रखिए। करंट अफेयर सेशन का यह वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं। धन्यवाद।